अगर आपके चेहरे पे इस तरह के डार्क पैचेस यानी melasma है तो आज मैं आपको सिखाऊंगी कि आप अपने डेली मेकअप रूटीन में कुछ चेंजेस करके बहुत affordable products के साथ किस तरह से अपने melasma को कंप्लीटली कंसील कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं। ये रूटीन आप फॉलो कर सकते हैं right after your morning skin care routine. तो अगर आप मेरा दिया हुआ melasma का morning skin care routine follow कर रहे हैं, जिसका लास्ट स्टेप होता है सनस्क्रीन, उसके बाद आप ये मेकअप रूटीन फॉलो कर सकते हैं। ये आपके melasma को 100% कवर करेगा। video के एंड में मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से ये मेकअप कंप्लीटली वाटरप्रूफ है। I will drench my face in water and आप देखेंगे कि ये बिल्कुल हिलता नहीं है। तो अगर आपको लगता है कि घर में हम काम कर रहे हैं, स्वेट करते हैं, कुकिंग करते हैं, मेकअप हमारा मेल्ट हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। मैंने अभी अपने चेहरे पे एक dark brown liner, liquid liner pen से ये मार्क्स बनाए हैं, इसे कंप्लीटली सूखने दिया है। This is the best way for me to demonstrate कि आप melasma को कैसे कवर कर सकते हैं। Hello hello and welcome to skin care simplified. मेरा नाम है निपुण, आपकी skin care bestie and a certified skin care consultant. आज हम skin care से ले रहे हैं थोड़ा सा ब्रेक एंड बात कर रहे हैं about how do you cover melasma, because questions आते हैं skincare routine के नीचे कि ये हमने skincare routine अगर फॉलो किया तो क्या हम मेकअप लगा सकते हैं, क्या हम डेली मेकअप लगा सकते हैं, मेकअप से क्या हमारा melasma ज्यादा खराब तो नहीं होगा? वेल, कुछ ऐसा नहीं होगा। You can freely and confidently use your makeup और आज मैं आपको सिखाऊंगी कैसे। video शुरू करने से पहले like कर दें, subscribe कर दें। यूट्यूब की कुछ चीजें हैं जो आप कर सकते हैं तो कर दें, that will make me very happy. और हमारा फरवरी का मंथली गिव अवे चल रहा है। video के दौरान आएंगे एक से दो क्वेश्चन स्क्रीन पे, उनका जवाब मुझे दीजिएगा comment सेक्शन में। One lucky winner can win five thousand rupees worth of skin care products along with a customised skin care routine. अब करते हैं video को शुरू। जैसे कि मैंने कहा, <clears throat> ये रूटीन आप डायरेक्टली फॉलो कर सकते हैं after you finish your morning skin care routine. Let's say आप मॉर्निंग में कर रहे हैं, तो अभी जैसे मेरे चेहरे पे भी मैंने अपना मॉर्निंग रूटीन किया है और अब मैंने सनस्क्रीन लगाया है। सनस्क्रीन लगाने के बाद मैंने ये मार्क्स बनाए, अब कब तकरीबन आधा घंटा हो चुका है। अब सबसे पहले बात करते हैं इन मार्क्स को कवर करने की। कलर करेक्टिंग के बारे में आपने सबने सुना होगा, लेकिन कलर करेक्टिंग एक्चुअली में इतनी कॉम्प्लिकेटेड है नहीं जितनी बताई जाती है। मैं आज आपको दो तरीके से कलर करेक्ट करके दिखाऊंगी, क्योंकि जैसे कि आपने देखा है कुछ जगह मैंने लाइट मार्क्स बनाए हैं क्योंकि हर किसी का melasma इतना डार्क नहीं होता, और कुछ जगह पे मैंने बहुत डार्क मार्क्स बनाए हैं। ये मैंने किया है दिखाने के लिए कि किस शेड ऑफ melasma को किस तरह से आप कलर करेक्ट कर सकते हैं। सो, मेरे पास एक्चुअली में तो कलर करेक्टिंग के लिए कुछ था नहीं, बट ये एक बहुत पुरानी इनसाइट की पैलेट है which is what I am going to use. इसमें दिए गए ऑरेंज शेड को मैं पहले यूज करूंगी जहां जहां मेरा melasma ज्यादा डार्क ब्राउन नहीं है, मतलब जैसे एक्ने स्पॉट्स रह जाते हैं उस तरह का melasma पहले मैं उसे कवर करूंगी, और फिर इंटेंस melasma के लिए मैं आपको दिखाऊंगी कि हम क्या यूज करते हैं।
मैं यहाँ एक छोटे से ब्रश के साथ अपना जो कलर करेक्टर है उसे लगा रही हूँ। आप डायरेक्टली फिंगर्स के साथ भी लगा सकते हैं और पहले मैंने इसे फिंगर्स के साथ लगाने के बाद टैप टैप करके ब्लेंड किया है। उसके बाद डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर लेके मैं इस पूरी चीज़ को डैप कर रही हूँ।
उसके बाद हम देखेंगे कि कहाँ थोड़ा सा दिख रहा है अभी भी melasma और उसको इस तरह से कवर करेंगे by taking a little more product. और इस तरह से हमने अपने पूरे melasma को जो लाइट ब्राउन कलर का है उसे एक ऑरेंज करेक्टर की मदद से कंसील किया है।
जैसे कि आप देख सकते हैं ये कम्प्लीटली कवर हो गया है। इनसाइट इतना कोई महंगा ब्रांड नहीं है एंड जब मैं मेकअप क्लासेस ले रही थी कलर करेक्टिंग सीखने के लिए मैंने ये ऑर्डर किया था because it was super affordable. मैं बस सीखना चाहती थी, I knew that I am never gonna use colour correcting. और ये काम करता है बेसिकली लाइट ब्राउन मार्क्स पे या लाइट ब्राउन पिगमेंटेशन पे। पर अगर पिगमेंटेशन इस तरह की है, इस तरह की पिगमेंटेशन पे ऑरेंज खास काम नहीं करेगा, काम करेगा लाल। एंड इन जनरल रेड या बहुत deep colour correctors Makeup Forever जैसे ब्रांड्स में आते हैं, but they are quite expensive. So I would recommend किसी भी ब्रांड की सस्ती सी रेड लिपस्टिक खरीद लो and basically same process cover करो, यूज करो टू कवर योर पिगमेंटेशन, कुछ इस तरह से।
जब आप रेड कलर का लिपस्टिक या कलर करेक्टर यूज़ करते हैं, प्लीज़ मेक श्योर कि आप बहुत कम प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि इसके ऊपर अभी और प्रोडक्ट आना है। सिर्फ उतना यूज़ करें जिससे आपका जो पिगमेंटेशन का ब्राउन कलर है वो रेड में कन्वर्ट हो जाए या मरून में कन्वर्ट हो जाए, और सेम उसी तरीके से ब्यूटी ब्लेंडर से या किसी भी और स्पंज से इसे कवर करें।
इस पॉइंट पे जैसे कि आप देख रहे हैं रेड कलर का कंसीलर लगाने के बाद भी पिगमेंटेशन थोड़ी सी दिख रही है एंड दैट्स कंप्लीटली नॉर्मल। अगर आपकी पिगमेंटेशन बहुत डार्क है तो इसे कवर करना थोड़ा सा चैलेंजिंग होता है। अब इस पिगमेंटेशन को हम कवर करेंगे कंसीलर के साथ। एंड एक बहुत कॉमन गलती जो सब लोग करते हैं is just using a really really light concealer. जो कंसीलर इस पॉइंट पे आपको यूज करना है वो एक्चुअली एक करेक्टर का ही काम करता है एंड इसलिए अपने स्किन के कलर से थोड़ा सा डार्क, melasma के कलर से डार्क नहीं, जो आपका नेचुरल स्किन टोन है जहां पे आपको melasma नहीं है उस शेड से थोड़ा सा dark. Again I am using a really really affordable product. ये है Catrice true skin. Catrice is a really affordable makeup brand and ये उसका कंसीलर है जो मैं यूज करूंगी।
अगेन बहुत थोड़ा थोड़ा कंसीलर, जितना कि आपके कंसीलर के टिप पे आता है उतना ही लेके अपने पूरे जो कलर करेक्ट किया था उस एरिया पे लगाएं। सो बेसिकली जो हमने कलर करेक्शन करी थी अब हम उसे फर्दर करेक्ट कर रहे हैं और अपने स्किन टोन से मैच कर रहे हैं। ये स्टेप कॉमन रहेगा अगर आप ऑरेंज कलर का कंसीलर लगा रहे हैं या रेड कलर का कंसीलर लगा रहे हैं, ये स्टेप आपका कॉमन रहेगा, ये आप करेंगे। अब मुझे सडनली रियलाइज़ हो रहा है कि ये मैं ब्लेंड तो कर रही हूँ, अभी आप देखना मैंने बिल्कुल एक बहुत बड़ी गलती करी है कि जो मेरी नाक है जिसमें मैंने मार्क्स बनाए थे, यहाँ तो मैंने कंसील करेक्ट कुछ भी नहीं किया है। आई जस्ट रियलाइज दिस. इसलिए अब मैं वो थोड़ा सा रेड कलर करेक्टर या रेड लिपस्टिक वापस नाक पे लगा रही हूँ करेक्ट करने के लिए, और अब इसके ऊपर मैं कंसीलर लगा रही हूँ। अब कंसीलर क्योंकि मैं आईज़ के नीचे ऊपर भी लगा रही हूँ जो मेरे डार्क एरियाज़ हैं उसे कंसील करने के लिए, एंड इस पॉइंट पे I am not switching my concealer, but ideally आपको अपने स्किन कलर से थोड़ा सा लाइट कंसीलर लेना चाहिए इस प्रोसेस के लिए। पर अब मेरे पास इससे ज़्यादा I don't use my really expensive ones, so basically मैं यही यूज़ कर रही हूँ और इसे ठीक से मैं ब्लेंड कर चुकी हूँ। इस पॉइंट पे हमारा melasma कम्प्लीटली कवर हो चुका है।
अब आपको मिला है एक क्लियर कैनवस, आपका पिगमेंटेशन melasma छुप गया है। अब इस पॉइंट पे नेक्स्ट स्टेप से, नेक्स्ट स्टेप पे जाने से पहले आप लेंगे किसी भी ब्रांड का मेकअप सेटिंग स्प्रे जो इस मेकअप को सेट कर दे, क्योंकि हमें इसको वाटरप्रूफ भी बनाना है। ये मिल्क का है हाइड्रोग्रिप, एंड लिटरली मैंने अपने फेस को इस सेटिंग स्प्रे में ड्रेंच किया है। और अब मैं लूंगी एक फ़ैन और इसे सुखाऊंगी जल्दी जल्दी, क्योंकि मुझे दस साल नहीं वेट करना। आपने बेसिकली सही तरीके से कलर करेक्ट करा है और उसके बाद लगाया है एक कंसीलर जो आपकी स्किन से थोड़ा सा डार्क था, फिर उस पूरी चीज को सेट किया है। अब आपके पास दो ऑप्शन हैं, अगर आप घर पे ही रहने वाले हो, कहीं नहीं जाने वाले हो, तो इस तरह का जैसे ये L'Oreal infallible high coverage powder foundation है, इसे पूरे चेहरे पे लगा के अपना मेकअप फिर से सेट करके you can call it a day, because ये full coverage full coverage compact powder है and this is again a very affordable brand, ज़्यादा कोई महंगा भी नहीं है। ये मैं यूज़ करती हूँ on days when I don't want to use like liquid foundation and I really like the product. ये आप लेंगे अपने स्किन टोन से मिलता हुआ, डार्क नहीं लाइट नहीं, स्किन टोन से मिलता हुआ। लेकिन मैं आप दिखाऊंगी आपको कि अगर आपको फाउंडेशन लगाना है या कुछ भी लगाना है, you want to do full glam every day, then this is what you do. Go in with a high coverage foundation. Affordable brands की बात करें, जैसे इंडियन ब्रांड्स में कैरेक्टर, मार्स, मैंने देखे हैं INSTAGRAM पे काफ़ी सारे affordable ब्रांड्स हैं जहां आपको फुल कवरेज फाउंडेशन मिल जाता है। Uh, मेरे पास जो affordable ब्रांड्स में फुल कवरेज फाउंडेशंस हैं वो एक्चुअली वाटर बेस्ड हैं, थोड़े लाइट वेट हैं, फुल कवरेज नहीं है, जैसे कि रिमेल। सो, मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ हुदा ब्यूटी का, ये जो उनका ओ जी फोर फिल्टर फॉर्मूला है, that is what I am using. And आप इस तरह से किसी भी फुल कवरेज फाउंडेशन को यूज़ करें, dot it all over your face and just go in and start blending it out.
इस प्रोसेस के लिए भी मैं मेकअप स्पंज रेकमेंड करूंगी because नीचे के लेयर्स मूव नहीं करने चाहिए, जो कभी-कभी अगर आपका ब्रश हाई क्वालिटी नहीं है तो नीचे के लेयर्स मूव कर सकते हैं। बट ऑब्वियसली अगर आप इस तरह से स्पंज यूज़ करेंगे to set and blend your entire foundation, you will get some great results. इस पॉइंट पे you can see I am just taking this all over my face ताकि मेरा पूरा फेस पे फाउंडेशन लग जाए जो मेरे स्किन टोन को मैच करता है।
इसके बाद अपने मेकअप को इमीडिएटली सेट करें। और ये एक बहुत बड़ी मिथ है कि अगर हम मैच्योर हैं और हमने पाउडर लगाया तो हमारी लाइनों में चला जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, कुछ नहीं होता है। You have to, अगर आपने लिक्विड लगाया है, you have to set it with a powder, that is like a basic rule. ये हुडा का easy bake, basically it's a pressed powder, setting powder, तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ and I am just going to use it everywhere on my face.
अब इसके बाद अगर मैं हाईलाइट करूंगी, कॉन्टोर करूंगी, ब्लश लगाऊंगी तो सारे फॉर्मूलाज पाउडर होंगे, बिकॉज एक बार मैंने चेहरे को पाउडर कर दिया, इसके बाद I can not go in with से अनदर लिक्विड प्रोडक्ट। तो अगर आपको क्रीम कॉन्टोर लगाना है, क्रीम ब्लश लगाना है, तो इस स्टेप से पहले लगाइए।
अगर आप अपने मेकअप को सेट नहीं करते प्रेस पाउडर से तो 100% आपका मेकअप बहुत जल्दी मूव कर जाएगा। मेकअप को सेट करना एसेंशियल है to make it actually waterproof, otherwise it will move.
अब मैं अपने पूरे चेहरे पे फुल ऑन मेकअप करूंगी। उसके बाद नहीं वेट, मुझे फिर से सेट करना है, सेट करना है, उसके बाद मैं वापस पूरा फुल ऑन मेकअप करूंगी और उसके बाद मैं अपने चेहरे को पूरा पानी में सोक करके आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से ये मेकअप वाटरप्रूफ है। एक बार बहुत सारा सेटिंग स्प्रे हमने फिर से लगाया है और ये जब सूख जाएगा then I am gonna do my brows, I am gonna do everything. Basically आज मैं इस इस ऑफिस के साथ, इस मेकअप के साथ ऑफिस जाऊंगी, बिकॉज जो भी मैंने पेंटिंग करी थी टू शो melasma वो तो दिख नहीं रहा है। So I am pretty confident that I can pull this off, so that is what I am gonna do. इसलिए जो मुझे ऑफिस के लिए करना होता है मैं वो करूंगी और वापस आऊंगी। सो गाइज ये है फाइनल लुक। मैंने अपना मेकअप वैसे ही किया है जैसे करती हूँ। जैसे कि मैंने कहा, मैंने इसके ऊपर कोई क्रीम प्रोडक्ट्स नहीं लगाए हैं, तो powder bronzer, powder blush, powder eye shadow, everything was a powder. अब आता है the final final test, which is क्या ये वाटरप्रूफ है, क्योंकि हमने इतनी सा, इतनी सारी लेयर्स लगाई हैं हर चीज़ की, तो क्या ये ट्रूली वाटरप्रूफ है, टेस्ट करते हैं। अगर ये फेल हो गया, एक्चुअली इसे मैं एक बार करके टेस्ट कर चुकी हूँ, so it's not a new thing, but कुछ भी हो सकता है। सो लेट्स सी। ये ओ सो पिलग्रिम की टोनर बॉटल है जिसमें सिर्फ पानी है, and that's what I am gonna use. Oh wait, अब ऑफ कोर्स मस्कारा थोड़ा स्मज हो सकता है, but I am gonna be very careful because I intend to wear this look. There's barely anything that came out. Again, इस साइड तो और भी कम आया है। अब करते हैं फोरहेड पे टेस्ट। नया टिश्यू ले लेते हैं। लिपस्टिक आई है बस, नथिंग एल्स। फोरहेड पे, नहीं, फोरहेड पे तो जरा सा भी कुछ नहीं निकला, इट्स लिटरली नॉर्मल। अब मैं लैशेस सुखा लेती हूँ अपने, because I don't want this to like.
I should have used the waterproof mascara, पर वो मुझे मिल नहीं रहा है। But you get the point guys, this is waterproof. इससे ज़्यादा पसीना तो किसी को नहीं आ सकता, राइट? मेकअप आपका वैसे का वैसे ही है। क्यों? क्योंकि हमने हर लेयर को सेट करके लॉक किया था विद अ सेटिंग स्प्रे। हमने हमारा melasma अभी भी बिल्कुल नहीं दिख रहा है जो है नीचे। अब मैं इसको थोड़ा प्रेस कर रही हूँ। प्रेस करने के बाद भी melasma, मतलब मेकअप नहीं उतर रहा है और melasma नहीं दिख रहा है। It's all there beautifully concealed. So अगर आपको melasma है and you are conscious about makeup, देखो गाइज, महंगे प्रोडक्ट सस्ते product, it really does not matter. Product क्या यूज करना है वो मैटर करता है। कंसीलर चाहिए आपको जो आपकी स्किन से थोड़ा सा डार्क हो, that's number one. Colour corrector चाहिए, या तो ऑरेंज वाला ले लो फ्रॉम अ सस्ता सा ब्रांड, नहीं तो रेड लिपस्टिक अगर melasma बहुत आपका इंटेंस है, और full coverage foundation. So L'Oreal Infallible, Maybelline Super Stay, ये super super high coverage foundations हैं जो बेसिकली ड्रग स्टोर ब्रांड्स हैं which you can opt for. सही तरीके से लगाओ, अपने कॉन्फिडेंस को कभी भी कम मत होने दो and continue with your melasma skin care routine. And while your melasma is fading, make sure कि आप इस तरह से ग्लैम अप करके कॉन्फिडेंट फील करते हैं। वीडियो पसंद आई, यूजफुल लगी, do hit the subscribe button. मैं आपसे मिलूंगी कल with another video. Till then take great care of yourself. Thank you so much for watching, and a big shout out to the makeup artists who have who I get makeup done from occasionally when I have to go out, जिन्होंने मुझे इतना सब सिखाया है about color correcting, about technique. I am so grateful to all of you. So thank you so much, and yeah, I'll see you tomorrow. Bye.